हेलो माय डियर स्टूडेंट, हमारी जो है वेजिटेबल्स जो हैं आपके चल रही थी और वेजिटेबल्स में जो है आज हम लेते हैं onion वाला जो पार्ट है इसको हम ले लेते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं onion. ठीक है भाई, बॉटनिकल नेम क्या होता है? एलियम सीपा होता है। और फैमिली क्या होती है? एलिएसी। ध्यान रखें फैमिली क्या होती है? एलिएसी होती है। इसके अलावा इसका जो ओरिजिन होता है, ओरिजिन जो है मेडिटेरियन रीजन या सेंट्रल एशिया, यहाँ पर थोड़ा दिख नहीं रहा है, यहाँ पर जो है ये आपका क्या लिख रहा है? एशिया। ध्यान रखें क्या है भाई? एशिया है। ठीक है, चलिए इसके अलावा क्रोमोसोम नंबर की बात करते हैं। क्रोमोसोम नंबर कितने होते हैं भाई? टू एन बराबर सोलह। देखो यही onion में है और यही आपके गार्लिक में है। गार्लिक में भी फैमिली ओरिजिन और आपका क्रोमोसोम नंबर सेम होता है। इसके अलावा मोनोकोट फैमिली होती है, ये भी आपका सेम है। और जनरली आपने फ्रूट में देखा होगा, फ्रूट में दो ही मैंने आपको मोनोकोट पढ़ाऊंगा और दो कौन से मोनोकोट हैं आपके फ्रूट में यदि बात करें तो आपके देखो एक तो डेट पाम है, डेट पाम, और एक क्या है आपके बनाना। ध्यान रखें क्या है? बनाना है। ठीक है भाई, चलिए एडिबल पार्ट की बात करें तो बल्ब, और बल्ब क्या है? एक मॉडिफाइड स्टेम होता है। वेरी इंपॉर्टेंट, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि जो बल्ब आप खाते हो, जो onion में, onion में जो आप खाते हो, जनरली आप कहते हो कि भैया प्याज ले आओ मार्केट से ना, जो प्याज होती है, जो onion होता है, वो एक्चुअली में बॉटनिकल टर्म क्या है, उसको क्या कहते हैं? बल्ब कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? बल्ब कहते हैं। और बल्ब है क्या? मॉडिफाइड स्टेम होता है। क्या होता है भाई? मॉडिफाइड स्टेम ये होता है। ठीक है, चलिए यहाँ तक जो है आप नोट कर सकते हैं। अब थोड़ा सा <clears throat> जनरल देखते हैं इसका। जनरल में भाई लॉन डे प्लांट है, और लॉन डे प्लांट क्योंकि ज़्यादातर जो रबी सीजन जो क्रॉप होती हैं वो लॉन डे प्लांट होती है। याद रखना, ज़्यादातर रबी सीजन आपकी वेजिटेबल्स और आपकी जो क्रॉप होती हैं, जो फसल होती हैं, वो लॉन डे प्लांट होती हैं। यानी कि फ्लावरिंग के लिए जो प्रकाश की जो ड्यूरेशन ऑफ लाइट है वो कितना चाहिए? मोर देन जो है आपके fourteen hour, more than fourteen hour चाहिए। हाईली क्रॉस पॉलिनेटेड है भाई, इसमें क्रॉस पॉलिनेशन होता है। बात करें भाई क्रॉस पॉलिनेशन क्यों होता है, क्योंकि इसमें जो है क्या पाया जाता है भाई? प्रोटो एंड्री पाई जाती है। क्या पाई जाती है भाई अवस्था? प्रोटो एंड्री अवस्था पाई जाती है। ठीक है, चलिए।
है ना, प्रोटोएंड्री अवस्था पाई जाती है। प्रोटोएंड्री का मतलब क्या होता है, जो आपका मेल, मेल पार्ट होता है वो आपका क्या है, फर्स्ट अपीयर होता है। ध्यान रखें, जो मेल पार्ट होता है वो आपका फर्स्ट अपीयर होता है। चलिए अब बात करें पंजेंसी। पंजेंसी यानी कि जो आप प्याज खाते हो, प्याज में जो तीखापन आता है वो किसके कारण होता है, एलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड के कारण। किसके कारण भाई, एलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड के कारण होता है। प्याज में जो रेड कलर आता है, आप कहते हो भाई ये लाल प्याज दे दे, तो वो किसके कारण होता है, एंथोसाइनिन के कारण होता है, है ना। कहते नहीं भाई लाल प्याज आप लाती हो जो काफ़ी तीखी होती है ना, एक आपकी वाइट प्याज भी होती है। अब वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट क्या है कि जो येलो कलर होता है, येलो कलर किसके कारण जो है आता है भाई, क्वेरसेटिन के कारण। किसके कारण आता है, क्वेरसेटिन के कारण। तो देखो पंजेंसी किसके कारण है, एलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड के कारण है। रेड कलर किसके कारण है भाई, एंथोसाइनिन के कारण है। येलो कलर किसके कारण है, क्वेरसेटिन के कारण होता है। ध्यान रखें इसका। अब और देखते हैं, onion is an important cash crop mainly cultivated in winter. भाई देखो कैश क्रॉप, कैश क्रॉप क्या होती है भाई, जिनको हम डायरेक्ट सेल कर सकते हैं। जैसे आपने हार्वेस्ट किया, हार्वेस्ट के बाद आप डायरेक्ट जिनको मेनली सेल करते हो, देखो सेल तो किसी को भी कर सकते हैं, लेकिन जनरली हमारे Agriculture टर्म में यूज करें तो डायरेक्ट जिससे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होता है और डायरेक्ट आप फील्ड से सेल करते हैं, वो आपकी जैसे प्याज है, है ना, तो ये कैश क्रॉप में काउंट होती है। तो मेनली कल्टीवेटेड इन विंटर, आप देखो सर्दियों में प्याज को आप कब ग्रो करते हो, सर्दियों में। हालांकि खरीफ सीजन में भी आजकल ग्रो करने लग गए हैं क्योंकि खरीफ सीजन इसकी वैरायटी भी आ चुकी है। अगला है onion is a rich source of phosphorus, calcium, vitamin C, use to treat kidney problem and heat stroke. अब देखो गांव में कहते नहीं है क्या कि भैया गर्मियों में, गर्मियों में जो है लू से बचाव करना है। गर्मियों में आप देखो कितनी भयंकर जो है लू पड़ती है, कितनी भयंकर जो है गर्मी पड़ती है, तेज़ हवाएं पड़ती हैं। आप कई आप बड़े लोग कहते हैं अपने घर में कि भाई बाहर मत निकल। फिर दूसरा ये भी कहते हैं भैया प्याज खाया कर ताकि लू वू नहीं लगेगी, थोड़ा प्याज व्याज खा लिया कर। तो प्याज जो है, जो आपकी onion है, वो लू से भी बचाव करती है, यानी कि जो हीट स्ट्रोक होता है हमारे बॉडी को बचाव करती है। ध्यान रखें इसका। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एंटी फंगल फैक्टर, देखो इसमें जो है ना, इसमें एंटी फंगल फैक्टर क्या होता है, इसमें होता है कैटकोल। कैटोकोल जो है ये एंटी फंगल फैक्टर होता है।
फिर उसके बाद tear inducing action of onion lachrymator, तो ये जो फैक्टर होता है लेट्राइमेटर जो फैक्टर होता है, आप देखो प्याज आपने काटते ही हो, काटने के बाद आंसू आते कि नहीं आते? देखो पंजेंसी मतलब जो तीखापन जो हम खाते हैं जो आता है, और जो आंसू आते हैं वो क्यों आते हैं? वो आते हैं one propenyl, one propenyl sulphonate acid, किसके कारण आते हैं? वन प्रोपेनाइल सल्फोनेट एसिड के कारण जो है आपके जो है आंसू आते हैं। अगला है onion contains an enzyme is called alliinase. ये कई बार क्वेश्चन आ सकता है भाई, एलिनेज एंजाइम किसमें आपको देखने को मिलता है? तो आपके जो onion होता है उसमें एलिनेज एंजाइम आपको देखने को मिलेगा, ध्यान रखें। अगला जनरल है बोल्टिन। देखो बोल्टिन से दो क्वेश्चन बनते हैं कि भाई बोल्टिन है क्या चीज़। बोल्टिन होती है देखो means seed start initiation and development. Generally क्या है इसको थोड़ा सा समझेंगे आप कि आप जनरली देखो आप प्याज थोड़ी सी बड़ी हुई और आप प्याज ले, लेके आ जाते हो, है ना, बढ़िया उसको फिर वॉश कर लेते हो, फिर मार्केट में बेच देते हो, जनरली यही होता है। अब सोचो हम प्याज को उखाड़ते नहीं हैं, उखाड़ेंगे नहीं या उसको हम जो है प्याज को अगर निकालेंगे नहीं ज़मीन से तो प्याज लगी रहेगी, लगी रहेगी तो बड़ी होगी, तो बड़ी होगी तो उसमें होता क्या है, एक फ्लावर, आप मैं कह सकता हूँ कि एक स्टार्ट निकलती है और इस स्टार्ट पर क्या लगता है, फ्लावर लगता है। क्या लगता है भाई? और फ्लावर, और फ्लावर से क्या नहीं, क्या होगा भाई, सीड। फ्लावर में क्या लगेंगे आपके, सीड लगते हैं। तो आप देखो जनरली है ना, प्याज का भाई सीड आता है तो सीड भी प्रोडक्शन करना है, बहुत जगह किया जाता है, तब बोल्टिंग कराई जाती है। जब प्याज को जो onion होती है उसका जब कल्टीवेशन आप ओनली फॉर सीड पर्पज कर रहे हो, ओनली फॉर सीड पर्पज, तो बोल्टिंग कराई जाती है भाई। आपकी जो सीड स्टार्ट है उसका इनिशिएशन होगा, और सीड स्टार्ट का जो इनिशिएशन, ये जो स्टार्ट का जो इनिशिएशन होता है और जिससे फ्लावर, फ्लावर के बाद सीड बनता है, स्टार्ट का जो इनिशिएशन है यही तो बोल्टिंग है। आपके रेडिश में भी होती है बोल्टिंग, ध्यान रखें, ठीक है। कैबेज में भी आपके बोल्टिंग होती है। फिर आ जाओ NRC, national research centre for onion और गार्लिक, ये कहाँ पर है भाई? नासिक महाराष्ट्र में है। कहाँ पर है? नासिक महाराष्ट्र में है। NRC for onion and garlic जो है ये कहाँ पर है भाई? नासिक महाराष्ट्र में है। फ्लावर कलर की बात करते हैं, ये भी एग्जाम में आया था कि भाई जो onion होता है उसका फ्लावर कैसा होता है, जो फूल होता है वो कैसा होता है, वाइट होता है। कैसा होता है भाई? वाइट होता है, ध्यान रखें इसका। इसके अलावा ये तो मैं बता ही चुका हूँ, it is use for against sunstroke, भाई लू से बचाता है, है ना, आपको जो है गर्मी से बचाएगा। तो वीडियो पॉज करके आप लिखें एंटी फंगल फैक्टर क्या, डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। एक्चुअली ये जो मैं बता रहा हूँ ना, ये इसके बारे में नॉलेज है, क्योंकि देखो Agriculture में क्या है, Agriculture में अब Biology वालों की तरह ऐसा तो नहीं है एक चीज़ से एक चीज़ लिंक होती है, यहाँ कोई लिंक नहीं होती है। एक लाइन का अलग अर्थ है तो दूसरी लाइन का अलग अर्थ है। ये लाइन जिसको याद है वो याद है भाई, वो एग्जाम में अच्छी परफॉर्मेंस कर लेता है। हाँ डायरेक्ट जो, लेकिन प्रॉब्लम मेन पार्ट होता है कि भाई कंटेंट, Agriculture में मायने रखता है कि कंटेंट आप किस टाइप का पढ़ रहे हो, कितना आप कंटेंट पढ़ रहे हो। सोचो कैसे ही, अब आपको आपने ये नहीं पढ़ा कि flower colour of onion white होता है, ये नहीं पढ़ा तो आप कैसे बता पाओगे, समझ रहे हो। तो ये अब ये कंटेंट डाल दिया तो ये कंटेंट मैन हुआ कि नहीं हुआ, मैन है। तो Agriculture में कंटेंट मैन होता है कि भाई उस कंटेंट से आपसे क्वेश्चन आना चाहिए। फैक्ट, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा फैक्ट चलते हैं। चलिए अगला है nick name mister onion H A Jones. देखो मिस्टर onion जो है इनको, क्योंकि इन्होंने onion पर बहुत ज़्यादा जो है कार्य किया है, इसलिए जो है इनको कहते हैं। बाकी ये क्रॉस पॉलिनेटेड होती है ड्यू टू प्रोटोएंड्री, ये मैं बता चुका हूँ कि जो मेल पार्ट होता है वो फर्स्टली अपीयर होता है, ये प्रोटोएंड्री अवस्था होती है भाई, ये भी मैं बता चुका हूँ आपको। अगला बढ़ते हैं क्लाइमेट। अब देखो क्लाइमेट में भी काफ़ी हद तक हम पढ़ चुके हैं कि कूल सीजन, कूल सीजन मतलब मैं बता चुका हूँ विंटर, भाई विंटर है आपकी जो onion होती है वो कैसी है, विंटर क्रॉप है। Optimum temperature for onion bulb temperature, यानी कि बल्ब जो डेवलपमेंट होता है, जो प्याज का जो डेवलपमेंट होता है, जो बल्ब जो बनता है, उसके लिए जो बेस्ट टेम्परेचर है वो 15.5 टू 21 डिग्री सेल्सियस है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ध्यान रखें भाई। सभी विद्यार्थी चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और जो English Medium Course है आप यदि लेना चाहते हैं तो एप्लीकेशन Agri Power JAIPUR आप डाउनलोड कीजिए, ठीक है, उस पर कोर्स मिलेगा। बाकी सीड जर्मिनेशन, आपने यदि सीड ग्रो करने के लिए लगा दिया है ज़मीन में, आपने सोइंग कर दी है तो 20 से 25 डिग्री सेल्सियस जो है रहता है। बाकी सॉइल से क्वेश्चन नहीं आता है तो सॉइल वाली पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। सैंडी जो है लोम सॉइल होती है। इसके अलावा सोइंग की बात करें तो देखो इसको जो है जनरली जो सो किया जो बुवाई की जाती है वो रबी सीजन में की जाती है, तो रबी क्रॉप है अक्टूबर टू नवंबर। हालांकि आजकल जो है खरीफ में भी इसको ग्रो करने लग गए हैं। खरीफ की बहुत अच्छी एग्री फाउंड डार्क रेड है, एन फिफ्टी थ्री है, ये सभी जो है खरीफ वैरायटी जो है आ चुकी हैं, तो ये काफ़ी बहुत अच्छा हो गया है कि आप खरीफ में भी इसको उगा सकते हो। अब देखो जब आप इसकी सोइंग कर रहे हो तो सोइंग डिस्टेंस क्या होती है, 15 centimetre into ten to eight to ten centimetre. देखो जो पहले लिखी जाती है वो तो आपकी रो टू रो होती है, आर इन टू आर. बाद में जो लिखी जाती है वो क्या होती है, प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस होती है, ठीक है। तो ध्यान रखें भाई, सोइंग कब कर रहे हैं, रबी में कर रहे हैं, प्लांटिंग डिस्टेंस क्या रहे हैं।
अगला दे के रखा है सीड रेट। अब देखो सीड रेट में या तो आप बीज ले लो, जो सीड है या तो वो ले लो, या फिर आप चाहो तो बल्ब ले लो। बल्ब मतलब जो आपकी प्याज है सीधी थी सीधी आप प्याज ले लो। अब सोचो आप कहते हो भाई आप प्याज लेनी है तो आप एक हेक्टेयर में कम से कम एक हेक्टेयर में आपको हज़ार से बारह सौ, one thousand to one thousand two hundred लगभग इतना आपको केजी, केजी में जो है बल्ब प्रति हेक्टेयर रिक्वायरमेंट जरूरत पड़ेगी। चाहो तो आप सीड भी लगा सकते हो। ये आपके क्या है, सीड है। ये बल्ब जब as a as a seed हम एज ए सीड हम बल्ब ले रहे हैं, पूरी की पूरी हम प्याज ले रहे हैं, तो वो आपका इतना लगेगा। और आप जो onion का जो सीड अभी हमने मैंने बताया था कि जो सीड बना रहे हैं वो बोल्टिन से बोल्टिन होने देते हैं, फिर सीड का प्रोडक्शन लेते हैं। अब इस स्थिति में आप बना रहे हो तो रबी क्रॉप और खरीफ, रबी में आप 10 के जी ले लो आ, जो है, और इसमें 12 टू 15 के जी खरीफ सीजन में, तो ध्यान रखें इसका। बाकी ट्रांसप्लांटिंग, ट्रांसप्लांटिंग में क्या कहना चाह रहा है कि भाई आपने क्या है, सबसे पहले आपको पता हो तो नर्सरी लगाते हैं, और नर्सरी से आप मेन फील्ड, जो आपकी मेन फील्ड होती है, इसमें आप क्या करते हो, ट्रांसप्लांट करते हो। तो मेन फील्ड में जब ट्रांसप्लांट किया जाता है तो नर्सरी में जब आपने सोइंग की है उसके सिक्स टू एट वीक्स, छः से आठ सप्ताह बाद क्या करो आप, ट्रांसप्लांटिंग कर दो। यही तो कहना चाह रहा है कि transplanting when the seedling are six to eight week of age then are transplanted into the main field. ये आपका जो मेन फील्ड है, ये आपने नर्सरी लगाई, नर्सरी में जो है यहाँ ट्रांसप्लांट कर दो। अब कई बार पूछ लिया जाता है कि भैया नर्सरी एरिया कितना चाहिए इतने के लिए। अब सोचो आपको वन हेक्टेयर में लगाना है, ये वन हेक्टेयर आपका मेन फील्ड है, इसमें आपको onion लगानी है, इसके लिए आपने क्या लगाई, नर्सरी लगाई। तो नर्सरी लगाई तो कितना एरिया सफिशिएंट है फॉर वन हेक्टेयर ट्रांसप्लांटिंग के लिए। तो ये आपका प्याज के लिए 500 metre square nursery area is sufficient for one hectare, ये ध्यान रखें, है ना, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो ये आप नोट कीजिए जल्दी से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, वीडियो पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। बाकी सभी टेलीग्राम चैनल एप्लीकेशन पर नोट्स कंटेंट सब है, वहाँ से आप ले सकते हैं। चलिए भाई वैरायटी की बात करते हैं, रेड onion और वाइट onion. चलो रेड में डायरेक्ट मैं पढ़ देता हूँ इनको। पूसा रेड है, एग्री फाउंड डार्क रेड है, पंजाब रेड राउंड है, हिसार टू है, अर्का कल्याण है, एन फिफ्टी थ्री है, नासिक रेड है और पूना रेड है। तो ध्यान रखें भाई, पुणे रेड, ये सब जो हैं।
ठीक है। इसके अलावा रेड ग्लोब है, उदयपुर 101 है। देखो उदयपुर 101 तो किसकी है, रेड onion की है। और उदयपुर 102, ये उदयपुर 102 वाला भी क्वेश्चन आया हुआ है, ये आपके वाइट onion की है। वाइट onion जो है वो कम तीखी होती है ना, बढ़िया खाने में मज़ा आता है उसको। ज़्यादातर वाइट onion खाने में यूज करते हैं और ज़्यादातर सब्जी, जैसे सब्जी में अपन छोट वोट लगाते हैं तो रेड onion यूज करते हैं। वाइट में क्या है, Pusa white black, Pusa white round, Udaipur 102 और पंजाब 48। ठीक है भाई, डायरेक्ट नोट करो, इसमें तो क्या है समझाने जैसा। ठीक है, चलिए और है येलो onion, देखो आजकल पीली प्याज भी है। ये देखो अर्का पीताम्बर है, अर्ली ग्रैनो है, अर्पिता है, वेरी इंपॉर्टेंट, ये सूटेबल फॉर खरीफ, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आया हुआ है। एन फिफ्टी थ्री अर्का कल्याण, ये क्वेश्चन आया हुआ है। एद्री फाउंड डार्क रेड कि भैया onion की खरीफ सीजन यानी कि खरीफ सीजन में ग्रो करने वाली जो वेराइटी है वो कौन कौन सी है, N fifty three, एद्री फाउंड डार्क रेड है, और क्या अर्का कल्याण है, अर्का निकेतन है आपकी। ठीक है, बाकी अदर वेराइटी में यदि बात करें तो पूसा माधवी है, पूसा विश, अर्का विश्वास है, पूसा रिद्धि है, पूसा रत्नार है, अर्का भीम है, अर्का लालमा है। ठीक है, अब ये देखो ये डायरेक्ट आपको याद रहनी है, है इसका कोई तोड़ नहीं है कि भाई आपको घुट्टी पिला दी जाए और आप याद कर लो, ऐसा नहीं है। हाँ, आप चाहो तो आप खुद की ट्रिक बना सकते हो। अब ट्रिक को याद करने की बजाय डायरेक्ट ही याद कर लो, बार बार रिवीजन करोगे तो याद हो जाएंगी भाई, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। और भी देखो, और भी बहुत सारी वैरायटी है। अर्का कीर्तिमान है, भीमा राज है जो डार्क रेड होती है, भीमा शक्ति है, भीमा श्वेता है। अब ये भीमा श्वेता वाइट होती है, ये आपके एफएसओ जो फूड सेफ्टी ऑफिसर जो एफएसओ एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन आया था कि जो वाइट onion की जो वैरायटी है वो कौन सी है, तो भीमा सॉरी वाइट onion की नहीं है, तो इस टाइप से कुछ क्वेश्चन था उसमें, रेड टाइप या कुछ, उसमें भीमा श्वेता आंसर दिया था। क्या आंसर दिया था? भीमा श्वेता आंसर दिया था, जो वाइट होती है, है ना। तो या आई थिंक सो उसमें क्वेश्चन था, क्योंकि बहुत पहले एग्जाम हुआ था, मुझे अच्छे से याद नहीं है, लेकिन उसका भीमा श्वेता दिया था। वो इस आधार पर जा सकता कि रेड वेराइटी, रेड onion की वेराइटी नहीं है इस टाइप से, तो नहीं है वो पूछा श्वेता नहीं है क्योंकि वाइट होती है। भीमा शुभ्रा ये भी वाइट होती है, फुले स्वर्णा ये येलो होती है। इसके अलावा जो है ग्रीन onion है, आप देखो जिसकी आप सब्जी बनाते हो ना, कहते हो ना फालर की प्याज, भैया फालर की प्याज, तो पूसा सौम्या और अर्ली ग्रानो ये बढ़िया है, आप इनकी सब्जी बना सकते हो। पहले ही प्याज पूरी बनने से पहले ही उखाड़ लो इनकी फालर, कहते हो ना फालर की प्याज की सब्जी, इस टाइप से जो है बना सकते हो। ठीक है भाई, लिखें इसको, वीडियो पॉज करें।
फिर आ जाओ पेस्ट। पेस्ट यहाँ भाई onion thrips, very important. Thrips जो है ये इंसेक्ट होता है और ये थ्रिप्स का क्या काम होता है, जो onion की जो लीफ होती है भाई, लीफ ऐसे ही होती है इसकी, है ना। अब जो लीफ होती हैं इस लीफ में जो है ये थ्रिप्स क्या है, लीफ जो है सक करता है, सक सेल सैप, सेल सैप को जो है थ्रिप्स जो होते हैं सक करते हैं और यह onion का मेजर पेस्ट है। एग्जाम में इतना ही पूछा जाता है कि भाई onion का मेजर पेस्ट क्या है, वो थ्रिप्स होता है, ध्यान रखें। और थ्रिप्स टेबेटी बाकी कंट्रोल करना है तो थाई मेथोजिम से आप कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है भाई। चलिए और देखते हैं। ये देखो ये इस टाइप का जो है आपका जो थ्रिप्स होता है, ये देखो ये लग रहा आपका जो है onion की प्याज पर जो है ये थ्रिप्स है आपका, ठीक है भाई। ये क्या है, थ्रिप्स। आगे बढ़ते हैं। अब होती है purple blotch, very very important. कि पर्पल ब्लॉच जो है वो किस में लगती है, अल्टरनेरिया पोराई, फंगस सीड बॉर्न होती है। देखो ये भी एग्जाम में आया हुआ है कि पर्पल ब्लॉच किससे होती है, फंगस से होती है। उस फंगस का नाम क्या है, अल्टरनेरिया पोराई। पर्पल ब्लॉच किस में होती है, onion में होती है। किससे होती है, अल्टरनेरिया पोराई से होती है, जो एक क्या है, फंगस है। और ये किस प्रकार की डिजीज है, सीड बॉर्न, क्योंकि कई टाइप के होते हैं सीड बॉर्न आपके जो है, सॉइल बॉर्न, एयर बॉर्न, इस टाइप की डिजीज होती हैं। तो उसमें ये सीड बॉर्न है, यानी कि बीज से लगती है। और बाकी सीरिया सीरियस फॉलियार डिजीज़ है, पत्तियों पर लगती है मेनली। इसमें पर्पल ब्लॉच में क्या होता है, small pinkish spots appear on affected leaves and stems. अब देखो जो स्पॉट्स हैं, जो आपके धब्बे हैं वो आपको दिखाई देते हैं इस पर। जैसे ये देखो, ये रही, ये आपकी पर्पल ब्लॉच है इस टाइप से, है ना। ये क्या है आपकी पर्पल ब्लॉच, ठीक है भाई। चलिए और भी है ब्लैक मोल्ड, हालांकि ये नहीं पूछी जाती है। और ये onion bulb and stem nematode, ये आपसे पूछा जा सकता है इसका नाम, कि onion onion जो आपका बल्ब है और स्टेम नेमेटोड जो रहता है उसका नाम क्या है, इस नेमेटोड का नाम क्या है जो इफेक्ट करता है। क्योंकि आपको पता है नेमेटोड मेनली मुख्य रूप से जड़ों को हार्मफुल जो रूट होती हैं उन पर इफेक्ट करता है, वहाँ पर नोट्स बनाते हैं। तो आप देख पा रहे हैं। तो ये आपका जो है, अब ये जो मेनली जो मुख्य रूप से किस पर इफेक्ट करता है, ये आपके बल्ब जो नीचे रहती है और स्टेम जो आपका जनरली लीफी पार्ट होता है उस पर जो है डाइटिलेंकस डिप्सिसी, ध्यान रखें, ठीक है भाई। तो ये आपकी onion होती है complete. Okay my dear student, बाकी आप चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और एप्लीकेशन है, ऐप है Agri Power JAIPUR, ये ऐप डाउनलोड कर लेना भाई। Online Course चाहिए तो आप english medium के हो तो। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल, same टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है भाई। टेलीग्राम चैनल भी आप ज्वाइन कर लें और बाकी कोई इंक्वायरी हो तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं। Okay my dear student, thank you so much for watching video, thank you so much.
चलिए।